Hello friends, welcome back to my channel. आज एक और वीडियो आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ। जो लोग फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको बता देना चाहती हूँ, छोटी छोटी stories, paragraph ऐसे मैं आपके साथ में शेयर करती रहती हूँ, जिनसे हम बहुत सारे new words सीखते हैं और अपनी Vocabulary को improve करते हैं। साथ ही जो भी grammer दी जाती है, मैं कोशिश करती हूँ कि easy way में आपको explain कर सकूँ। सो यस, देखिए, जो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है माई अचीवमेंट्स के ऊपर। माई अचीवमेंट मतलब क्या हो गई, मेरी उपलब्धियां, जो भी मैंने अपने जीवन में हासिल किया है, जो भी मैंने अपने जीवन में पाया है, वो इस तरह के टॉपिक्स जो होते हैं हमारे एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा आते हैं और मुझे काफ़ी सारे कमेंट्स भी आए थे, इसीलिए टॉपिक मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। सो स्टार्ट करते हैं। My achievements are the best moments in my life. My achievements यानी कि मेरी जो उपलब्धियाँ हैं, आर मीन्स हैं, जब एक से ज़्यादा चीज़ के बारे में बात करते हैं तब हम आर का यूज़ करते हैं। द बेस्ट मोमेंट यानी कि सबसे अच्छा पल, इन माई लाइफ मेरे जीवन में, मेरे जीवन का सबसे अच्छा पल मेरी उपलब्धियां हैं। इस तरीके से भी हम इस लाइन को बोल सकते हैं। और मेरी उपलब्धियां मेरे जीवन का सबसे अच्छा पल हैं, इस तरीके से भी बोल सकते हैं। दोनों ही वेज इनको बोलने के करेक्ट होंगे। Each of my achievement has signified that I have accomplished something. Each of my achievement यानी कि प्रत्येक, मेरी हर एक या प्रत्येक अचीवमेंट, ठीक है, जो भी चीज़ मतलब मेरी हर एक उपलब्धि या मेरी प्रत्येक उपलब्धि, हैज सिग्निफाइड वो संकेत देती है, यस उसने संकेत दिया है, ठीक है, हैज सिग्निफाइड तो हम यहाँ पे क्या बोलेंगे, संकेत दिया है, ऑलरेडी कर दिया है वो काम उसने, तो संकेत दिया है दैट की आई हैव कंप्लीस्ड समथिंग, कि मैंने कुछ पूरा किया है। कंप्लीस्ड मतलब, कंप्लीस्ड मतलब क्या होता है, कंप्लीस्ड मतलब होता है पूरा करना किसी भी चीज को, समथिंग मीन्स कुछ, कि मैंने कुछ पूरा किया है, कंप्लीस्ड किया है यानी कि मैंने कुछ पूरा किया है। That accomplishment has made the people around me proud. That accomplishment यानी कि वो जो उपलब्धि है, हैज मेड द पीपल, उसने लोगों को बनाया है, अराउंड मी मेरे आसपास के लोगों को क्या कराया और उसने प्राउड, प्राउड मीन्स क्या होता है, गौरवान्वित, यानी कि एक तरीके से उन्होंने उन मेरे ऊपर गर्व महसूस करवाया है, मेरे आसपास के जो लोग हैं उनको गर्व महसूस करवाया है, उनको गौरवान्वित महसूस करवाया है। स्पेशली, स्पेशली मीन्स क्या होता है, खास तौर पर, ठीक है, स्पेशली खास तौर पर माय पेरेंट्स, स्पेशली खास तौर पर माय पेरेंट्स यानी कि मेरी जो उपलब्धियां हैं उन्होंने मेरे आसपास के लोगों को मेरे ऊपर गौरवान्वित महसूस करवाया या मेरे ऊपर गर्व महसूस करवाया है, और स्पेशली खास तौर पर माय पेरेंट्स मेरे माता पिता को। My achievements had made me the person I am today and they form an integral part of my life.
ठीक है, यहाँ तक का भी देखेंगे। माई अचीवमेंट्स, मेरी जो उपलब्धियां हैं, हैव मेड मी, उन्होंने मुझे बनाया है। द पर्सन, वह व्यक्ति, आई एम टुडे, जो आज मैं व्यक्ति हूँ वो मेरी अचीवमेंट्स ने यानी कि मेरी उपलब्धियों ने मुझे बनाया है। एंड और they form an integral part of my life. They form, form means भी क्या होता है, बनाना, किसी भी चीज को एक तरीके से निर्मित करना, किसी भी चीज का निर्माण करना, ठीक है। They form an integral part of my life, और उन्होंने मेरे जीवन में एक अभिन्न भाग बनाया है, अभिन्न हिस्सा मेरे जीवन में बनाया है। इस तरीके से हम बोलेंगे, सिंपल है। Even if I merely have memories of them, even भी, इवन का मतलब होता है भी, मैं आपको बहुत सारी वीडियोस में बोल चुकी हूँ कि छोटे छोटे से वर्ड्स होते हैं बट ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा बार यूज होते हैं, ठीक है। इवन भी, इफ अगर, आई मेरली, आई मीन्स मैं, मेरली मीन्स केवल, हैव मेमोरीज ऑफ देम, ठीक है, अगर मेरे पास केवल उनकी मेमोरी हो, यानी केवल मेरे, यदि मेरे पास उनकी केवल मेमोरी हो, यादें हों, देम मीन्स उनकी, ठीक है, जो भी उसने उपलब्धियां प्राप्त की हैं उनकी केवल उसके पास में यादें हों, ठीक है। मेमोरीज यानी कि यादें, जो भी चीज़ें हमारी पुरानी होती है जिन्हें हम सोचते रहते हैं, जो हमारे ख्यालों में होती है, ख्याल या यादें सेम होता है। I have had many academic achievements in school. I have had many academic achievements. अच्छे, अकेडमिक मीन्स क्या होता है, शैक्षिक, जहाँ पे हमने कुछ भी पढ़ाई लिखाई से रिलेटेड हम कोई भी चीज़ करते हैं उसको बोलते हैं अकेडमिक, ठीक है। अकेडमिक उपलब्धियां जो भी मैंने अपने स्कूल में हासिल की हैं, मैंने अपने स्कूल में बहुत सारी, हैड मैनी यानी कि बहुत सारी उप-, शैक्षिक उपलब्धियां हासिल की हैं। I use to regularly score the highest mark in the class each year. I use to, use to का यूज हम कहाँ करते हैं, जब हम किया करता था, ठीक है, या किया करता था। यूज टू है यूज टू, तो ये पास्ट में हो गया। यूज टू यानी कि अभी मैं ये करता था, सॉरी मैं ये करता हूँ, तो यूज टू होगा। यूज्ड टू है तो मैं किया करता था। आई यूज टू रेगुलरली यानी कि मैं नियमित रूप से स्कोर किया करता था the highest mark in the class each year, यानी कि प्रत्येक साल में अपने क्लास में हाईएस्ट उच्चतम मार्क जो है नियमित रूप से लाया करता था या मेरे आया करते थे। दोनों तरीके से आप बोल सकते हैं, दोनों ही वेज इसको बोलने के करेक्ट होंगे। My teacher use to give me a medal, मेरे जो अध्यापक थे, टीचर मीन्स अध्यापक, यूज टू यानी कि वो किया करते थे, गिव मीन्स दिया करते थे, राइट, वो दिया करते थे, मी मुझे अ मेडल यानी कि मुझे एक पदक दिया करते थे। मेडल मीन्स होता है पदक। फॉर द सेम डिस्टिंक्शन यानी कि किस चीज के लिए, सेम डिस्टिंक्शन। डिस्टिंक्शन मीन्स क्या होता है, भेद या सम्मान। डिस्टिंक्शन मीन्स होता है भेद या सम्मान, सेम सम्मान के लिए, यानी कि किस सेम सम्मान के लिए, क्योंकि उसको हर साल ही सेम नंबर आया करती थी उसी तरीके से, तो उसी सम्मान के लिए उसको वो जो है मेडल दिया करते थे, यानी कि पद दिया करती थी कोई भी।
I love the subjects mathematics and social studies. I loved यानी कि मुझे पसंद था, द सब्जेक्ट मेरा जो सब्जेक्ट था यानी कि मेरा जो विषय था गणित और सामाजिक अध्ययन। सोशल स्टडीज मीन्स होता है सामाजिक अध्ययन, मुझे पसंद था या मैं उसे पसंद करता था, दोनों तरीके से आप बोल सकते हैं, ठीक है, दोनों ही वेजेस को बोलने करेक्ट होंगे। आई ऑलवेज यूज्ड टू, यहाँ पे यूज्ड टू इस वाले सेंटेंस के अंदर और इस वाले paragraph में आप समझ जाएंगे, यूज्ड टू मतलब कोई भी काम आप किया करते थे, जिसको आप करते थे। यूज टू होगा तो आप करते हैं जिस भी काम को, यूज्ड टू यानी कि आप किया करते थे। आई ऑलवेज यूज टू, मैं हमेशा क्या करता था, score the highest in the same subject, यानी कि इन्हीं सब्जेक्ट्स में हमेशा हाईएस्ट उच्चतम मार्क, उच्चतम मार्क मेरे आया करते थे, यानी कि उच्चतम नंबर जो है वो मेरे आया करते थे। I remember, मुझे याद है, ठीक है, I remember, यहाँ पे रिमेम्बर्ड नहीं है तो हमने यहाँ पे याद था नहीं बोल रहे हैं ना। I remember, simple remember means होता है याद करना, आई के साथ में और कुछ नहीं दिया है तो यानी कि मुझे याद है। An incident, instance, instance means होता है उदाहरण, एक उदाहरण इन स्कूल, स्कूल में व्हेन, जब द मैथमेटिक्स टीचर, मेरे गणित के जो अध्यापक हैं, was not able to solve a problem, was not able, able मतलब योग्य नहीं थे, यानी कि वो करने के एक तरीके से लायक नहीं थे, ठीक है। कभी कभी ऐसा हो जाता है टू सॉल्व अ प्रॉब्लम, एक प्रॉब्लम को यानी कि एक समाधान को या एक समस्या को हल करने के लायक नहीं थे। On the classroom board, classroom के बोर्ड पर एक समस्या को समाधान के करने के लायक नहीं थे। बट I solve it, मैंने उसे सॉल्व किया, लेकिन बट मीन्स लेकिन, I solve it, मैंने उसे सॉल्व किया, मैंने उसे हल किया, ठीक है, मैंने उसका हल किया, मैंने उसको हल कर दिया, इस तरीके से भी हम बोल सकते हैं, सिंपल है। अपार्ट फ्रॉम that, अब देखिए एक चीज समझने वाली है, मोर ओवर भी हमने देख लिया, इससे पहले भी कई सारे वर्ड्स हमने देख लिए जिनका सेम मीनिंग था इसके अलावा। अब इसके अलावा हिंदी में एक ही वर्ड हुआ बट उसके इंग्लिश में कितने सारे मीनिंग हो गए ना, मोर ओवर भी हो गया, नया हमने आज ये देख लिया अपार्ट फ्रॉम that, इससे पहले हम काफी सारे देख चुके हैं। अपार्ट फ्रॉम that यानी कि इसके अलावा I was also the class monitor, मैं क्लास मॉनिटर भी था, आई वॉज ऑल्सो यानी कि मैं क्लास मॉनिटर भी था, ठीक है। And I use to be, and I use to be यानी यूज टू बी हो गया मैं किया करता था, बी मीन्स होना, ठीक है, and I use to be मैं होया करता था या मैं किया करता था, ठीक है। इंटरेस्टेड, इंटरेस्टेड मीन्स क्या होता है, इंटरेस्टेड मतलब होता है सौंप देना किसी भी काम को। देखिए इंटरेस्टेड अलग होता है, ये इंटरेस्टेड है इसका मीनिंग है सौंपा जाना, आपको कोई भी जिम्मेदारी एक तरीके से सौंप दी जाए उसको बोलते हैं इंटरेस्टेड, ठीक है। With a lot of responsibility, और मुझे बहुत सारी जिम्मेदारियां, लॉट ऑफ यानी कि बहुत सारी जिम्मेदारियां रिस्पॉन्सिबिलिटी सौंप दिया जाया करती थी।
या सौंपी कर, सौंपी जाया करती थी, इस तरीके से बोलते हैं। टू हैंडल द क्लास, यानी कि क्लास को संभालने की, हैंडल मीन्स संभालने की, क्लास को संभालने की, during the teachers absence, during मतलब दौरान, यानी कि उस समय, ड्यूरिंग मतलब समझने वाली चीज होती है कि ड्यूरिंग का मतलब क्या हो गया, उस समय या उस दौरान जब क्लास में टीचर नहीं है तो मुझे उस वक्त क्लास की अनुपस्थिति, सॉरी, टीचर्स की अनुपस्थिति में, जब अध्यापक नहीं हुआ करते थे उनकी अनुपस्थिति में, जब वो एब्सेंस है, जब वो नहीं है, तब मुझे क्लास को, क्लास की जिम्मेदारी जो है, बहुत सारी जिम्मेदारी सौंपा, सौंप दिया जाया करती थी। इस तरीके से हम इसको बोल सकते हैं। I was also in charge, in charge as the, as the best monitor for three, sorry, हाँ, um, I was also in charge as the best monitor. I was also, मैं भी था, इंजर्ड यानी कि मेरे लिए निर्णय लिया गया था एज द बेस्ट मॉनिटर, एक सबसे अच्छे मॉनिटर के रूप में, फॉर थ्री कॉन्स्टिक्यूटिव ईयर्स, यानी कि कॉन्स्टिक्यूटिव ईयर्स क्या होते हैं, लगातार तीन सालों तक, ठीक है। कॉन्स्टिक्यूटिव ईयर्स क्या होते हैं, लगातार तीन सालों तक मुझे बेस्ट मॉनिटर के रूप में मेरा निर्णय लिया गया है या फिर मेरा चयन किया गया, दोनों तरीके से आप बोल सकते हैं, दोनों ही तरीके से इसको बोलने के करेक्ट होंगे। आई होप ये जो टॉपिक है आपको पसंद आया होगा। और अब टाइम है हमारे थ्री वर्ड्स का जो मैं आपको हर वीडियो के अंदर देती हूँ। सो फर्स्ट वर्ड है हमारा अकम्प्लिशमेंट। अकम्प्लिशमेंट, इससे आपको सेंटेंस बनाना है और आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है, ठीक है। अकम्प्लिशमेंट यानी कि उपलब्धियां। सेकंड है रेगुलरली, यानी कि नियमित तौर से या नियमित रूप से, दोनों आप बोल सकते हो, दोनों ही वेजेस को बोलने के करेक्ट होते हैं। इंटेग्रल, इंटेग्रल मीन्स अभिन्न, जो चीज किसी से बिल्कुल भिन्न हो, अलग हो, ठीक है, अभिन्न। फर्स्ट अकम्प्लिशमेंट यानी कि उपलब्धियां, सेकंड रेगुलरली यानी कि नियमित, एंड थर्ड इंटेग्रल यानी कि अभिन्न। इन तीनों ही वर्ड से आपको सेंटेंस बनाने हैं और को आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। और यस, अब टाइम है हमारे डिक्टेशन वर्ड्स का। सो फर्स्ट वर्ड है हमारा डिक्टेशन का अचीवमेंट। फर्स्ट वर्ड है डिक्टेशन का achievement. Second signified, signified, and third is distinction, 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 right. I hope ये टॉपिक आपको पसंद आया हो। अगर ये टॉपिक आपको पसंद आए तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। और अगर आप चाहते हैं कोई और टॉपिक जो मैं आपके साथ में शेयर करूं, जैसे कि आज का टॉपिक मुझे कमेंट आया था दो लोगों का, बट मैं सॉरी उनका नाम लिखना भूल गई, तो मुझे नाम उनका नहीं ध्यान है। तो ऐसे ही अगर आप चाहते हैं कि आपका टॉपिक शेयर किया जाए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। Thanks for watching.